नमस्कार प्राइम टीवी के खासकारिक्रब में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुशका सेंग काशि हिंदो विष्व विद्याले के वैज्ञानिकों ने अध्यन द्वारा ये दावा किया है कि एक बार कोरोना को मात दे चुके लोगों को वैक्सीन की एक डोज ही काफी है वेग्यानिकों ने अध्यन में के परिणाम के सामने आने पर प्रधानमंत्री को पत्र भेज कर ये जानकारी दी गई है बियेच्चिव वेग्यानिकों ने रिसर्च में वेक्सीन को लेकर और कौन-कौन से दावे किये हैं देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में बनारस हिंदू विश्विद्याले के वैग्यानिकों ने अपने शोध में बताया है एक बार कोरोना संकर्मित हो कर ठीक हो चुके व्यक्ति के लिए कोविड वैक्सीन की एक ही डोस काफी है वैग्यानिकों का दावा है कि कोरोना संक्रमण से उबरने वाले लोगों में वैक्सीन की पहली डोस दस दिन के अंदर परियाप्त एंटिबॉडी बना देती है वैग्यानिकों के मताबिक चुंकि ऐसे वैक्ति के अंदर वायरस के खिलाब पहले से एंटिबॉडी मौजूद रहती है और वैक्सीन की एक खुराब के बाद अधिक एंटिबॉडी बनती है जो संक्रमट से लड़ने में कारगर होती है जो एक बार भी कोरोना वायरस से संक्रमट नहीं होए है उनमें कोविड वैक्सीन लगने के बाद एंटिबॉडी बनने में तीन से चार हफ़ते का समय लगता है बतादे कि दियच्व के इन वैग्यानिकों ने अपने शोद को आधार बना कर प्रिधान मंतरी नरेंदर मोदी को पत्र लिखा है और सुझा दिया है कि कोरोना से ठीक हो चुके लोगों के लिए वैक्सीन की एक ही डोस अन्यवार रखे वैग्यानिकों के मताबिक देश में अब तक दो करोड से अधिक लोग कोविट संक्रमन को मात दे चुके हैं ऐसे में अगर इने केवल एक ही डोस लगाए जाए तो वैक्सीन की कमी दूर होगी और जादा से जादा लोगों का टीका करन हो सकेगा बियजू के जूलोजी विभाग के फ्रोफेसर ग्यानिशर चौबे ने बताया कि हाली में उन्होंने अपनी टीम के साथ 20 लोगों पर पाइलेट रिसर्च किया इसमें कोरोना वाइरस के खिलाफ नेचरल एंटीबॉडी की भूमिका और इसके फायदों की बारे में पताया लगाया गया पता चला कि कोरोना वैक्सीन की पहले खुराग कोविड पॉजिटिव रह चुके लोगों में तेजी से एंटीबॉडी बनाती है इस रिसर्च में वैग्यानिकों ने पाया कि ऐसे लोग जो एक भी बार कोरोना संकर्मित नहीं हुए उनमें वैक्सीन लगवाने के 21 से 28 दिन में एंटीबॉडी बनती है इस रिसर्च में बीयच्यू के जूलोजी विवाग के फॉफेसर गजैनेशर 24 के अलावा नियोरोलोजी विवाग के दो फ्रिफेसर 20 सामिल थे फ्रोफेसर चौवे ने बताया कि उनकी टीम का या रिसर्च अमेरिकी जर्नल साइंस इम्नोलोजी में प्रकाशन के लिए भी बेजा गया है दूतिय विश्व युद्ध को हुए अपता करीब आठ दशक से जादा का वक्त बीच चुका है लेकिन अमेरिका ने युद्ध के दोरान भारत में लापता हुए अपने 400 सैनिकों के अफशेशों को खोजने के लिए गुजरात का रुक करने का फैसला लिया है जिसके लिए उसने भारत के NFSU विभाग से हाथ में लाया है तो चलिए जानते हैं कि NFSU विभाग ने अमेरिका के सैनिकों को ढूनने के लिए क्या आश्वासन दिया है अमेरिका ने अपनी चार सो से अधिक सैनिकों की खोज के लिए गुजरात का रुप करने का फैसला किया है दरसल अमेरिकी रक्षा विभाग ने दिती विश्यद के दौरान भारत में लापता हुए अपने सैनिकों के अफशिशों को खोजने के प्रयास देज कर दिये हैं इसी क्रम में उसने गांधी नगर इस्तित राश्टी फोरंजिक विज्ञान विश्विद्याले NFSU से हाथ मिलाया है NFSU के विश्यशग अमेरिका के रक्षा विभाग के तहर काम करने वाले संगठन DPAA की मदद करेंगे DPAA ऐसा संगठन है जो युद के दोरान लापता और बंदी बनाए गए सैनिकों का लेखा जोखा रखता है NFSU में DPAA की मिशन परियोजना प्रभंदक डॉक्टर गारगी जानी ने बताया कि अमेरिका के लापता सैनिकों के अफशेशों को खोजने में हर संबव मदद की जाएगी उन्होंने कहा कि इस संबन में NFSU और DPAA ने खास रणनीती तयार की है उसी के अनुरू काम किया जाएगा डॉक्टर गारगी ने कहा है कि NFSU, DPAA को उनके मिशन में व्यग्यानिक और लॉजिस्टिक रूप से हर संबव मदद करेगा डॉक्टर गारगी ने कहा है कि अजनसी की टीमें दिती विश्युद, कोरिया युद, वियतनाम युद, शीत युद और इराग और फारस की खाड़ी युद्धों सहित अमेरिका के पिछले संगर्शों के दौरान लापता हुए सैनिकों के अफशिशों का पता लगा कर और उनकी पहचान कर उन्हें वापस लाने की कोशिश करेंगी उन्होंने कहा कि दुटी विश्युद, कोरिया युद, वियतनाम युद और शीत युद के दौरान अमेरिका के 81,800 सैनिक लापता हुए हैं जिन में से 400 भारत में लापता हुए थे उधर अमेरिका ने काबुल में अपना सैनिक अड़ा अफगान सेना को सौप दिया है अफगानिस्तान की रख्षमंत्राले के प्रवक्ता फवाद अमन ने कहा है कि बीते शुकरवार को एक समारों में अमेरिका और नाटो बल कमांडर जर्नल स्कॉर्ट मिलर ने अंतरराष्टी समुदाय से अफगान बनों का समर्थन जारी रखने को कहा है बता दी कि अमेरिका और नाटो से नाओ की वापसी एक मही से शुरू हो गई है पेंटगन अधिकारियों का कहना है कि अमेरिका ने समपूल वापसी प्रकरिया का 25 पीसिदी काम पूरा कर लिया है कहते हैं दुनिया में ऐसा कोई भी काम नहीं है जिसे महिलाएं नहीं कर सकती हौंग कॉंग की एक महिला थीचर ने एक ऐसा ही कारणामा कर दिखाया है जिसके बारे में जानकर हर महिला गर्व करेगी इस महिला ने केवल 25 घंटे 50 मिनट में एवरिस्ट की चोटी को फटै करने का अनूठा कारणामा करके दिखाया है तो चलिए जानते हैं इस महिला के बारे में अपने इस खास रिपोर्ट में दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जिसे महिलाएं ना कर सकती हो जी हां हॉंग कॉंग की एक महिला टीचर ने ऐसा कारणामा कर दिखाया है जिसके बारे में जानकर हर महिला गर्व करेगी जानकारी के मुताबिक हॉंग कॉंग की रहने वाली सांग इन हुंग ने केवल 25 गंटे 50 मिनट में एवरेस्ट की चोटी को फटह करने का अनुठा कारणामा करके दिखाया है इतनी तेजी के साथ दुनिया की सबसे उची चोटी एवरेस्ट पर चड़ने वाली वे दुनिया की पहली मेला है जानकारी की मुताबिक 44 साल की सांग इन हुंग ने अपने सपने को पूरा करने के लिए 4 साल तक परवता रोहन की गहन ट्रेनिंग ली उसके बाद वे एवरेस्ट की चोटी को फते करने के लिए निकली और आखिरकार 23 में को उनोंने 26 गंटे में दुनिया की सबसे उची चोटी को छूलिया उन्होंने अपना अन्भाव बताते हुए कहा कि इस अचीमेंट के बाद वो बहुत खुशे हैं और रिलाक्स फील कर रही हैं उन्होंने करीब 4 साल पहले ये टार्गेट टेकिया था जिसे उन्होंने हासिल कर लिया है अधिकारियों के मताबिक सांगिन हुंग ने इस उप्रब्दी के लिए कड़ी मैनत की उन्होंने मई में अपना अभियान शुरू किया था और वे पहले प्रयास में 8755 मीटर की उचाई तक पहुंच गे इसी बीच उपर मौसम अचानक काफी बिगड़ गया जिसके चलते उन्हें बाकी साथियों के साथ नीचे उतरने को मजबूर होना पड़ा। माउंट एवरस के उचाई 8848 मीटर है और वे 8755 मीटर तक पहुंच चुकी थी। लक्ष के इतना करीब पहुंच चूक जाने से उन्हें थोड़ी निराशा तो ही लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी उन्होंने वहीं रहकर कुछ दिन बाद दोबारा से एवरेस्ट पर चड़ने का फैसला किया। आखिरकार 23 मेए को उन्होंने एक वर्ड रिकॉर्ड के साथ एवरेस्ट को फतेह ही कर लिया। उनके मन में पहाडों का डर दूरोता चला गया। नेपाल के विपक्षी दलों ने पूर्ड प्रधान मंत्री शेर बहादूर नेउबा के नेतरिस में नई सरकार बनाने का दावा पेश किया है। इसके बाद से ही देश में चल रहे राजनीतिक संकत के हालाथ में नया बोर सामने आया है। नेपाल के पियम केपी शर्मा उली ने भी सरकार बनाने का दावा सामने रहा है। उन्होंने CPN, UML के 121 जनता समाजवादी पार्टी के बत्रेस और कुछ अन्य छोटे दलों के समर्थन पत्र के साथ रास्ट रुपती विज्यादेवी खंटारी से मुलापात दिये। बोली का दावा है कि वो इंदलों के समर्थन से संसर्थ में पहुमत साबित कर देगे। विपक्षिक अन्पिंधन के नेता नई सरकार बनाने का दावा पेश करने के लिए रास्शुकती विज्यादेवी खंटारी क्यादुकारी का आवास को पक्चे। नेपाली कॉंग्रेस कम्मिनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल जंता समाजवादी पार्टी के उपेदरी आदम नीद धड़े और सत्ता रूर सीपियन न्यू एम एल के माधन नेपाल नीद धड़े समेत विपक्षिकट बंधन ने प्रतिनीधी सभा में 149 सदस्यों का समर्थन नेपाली कॉंग्रेस के वर्ष्ट मीता प्रकाश मान सिंग ने ये जानकारी थी फिलाल इस कारिकरम में इतना ही देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे है प्राइम टीवी के साथ नमस्कार झाल झाल झाल